हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा चौथी की मराठी लेसन में 15 Jhaad Apla Mitra यानी ट्री आर फ्रेंड की झाड़ हमारे मित्र हैं। तो इसमें हम इसका देखेंगे Explanation और इसका जो क्वेश्चन आंसर है वो हम देखेंगे दूसरे वीडियो में, ठीक है। पहली चीज़ तो आपको वीडियो 480 रेजोल्यूशन पे देखना है या फिर 360 पे, ताकि आपको क्लियर दिखे, ठीक है। तो चलो देखते हैं। पहले देखो ये चित्र दिया हुआ है किस तरीके से ये जो झाड़ है हमारे मित्र होते हैं। इस पे हम देखते हैं कितनी सारी चिड़िया होती हैं, झूला डाल के इस पे हम झूलते हैं। इसके नीचे बैठ के, अ, लोग रहते राह चलते थक जाते हैं तो बैठ के आराम करते हैं। स्कूल से आते हुए जगह बच्चे थक जाते हैं तो वो यहाँ पे आराम करते हैं, उसके फ्रूट्स खाते हैं, फल खाते हैं, फूल मिलते हैं, उससे बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। तो देखो हम पहले रीडिंग समझो, यहाँ पे कैसे रीडिंग करना है तुम्हें। मी तुम्हाला सावली देतो, फळे देतो, फुले देतो, औषधही देतो, दिवसभर भरपूर ऑक्सिजन मिळवून देतो। तुम्ही माझी काळजी कशी घ्याल? मला तोडू नका, मला पाणी घाला, खूप झाडे लावा, फक्त वाळलेल्या फांद्याच इंधनासाठी वापरा। वादळामुळे मी मोडून पडलो तर दुसरे झाड लगेच लावा, तर दुसरे झाड लगेच लावा। चलो अब एक एक का पहले हम मीनिंग समझते हैं। यहाँ पे देख लो कुछ दिया हुआ है। सावली का मतलब होता है शैडो यानी छाया। ईंधन यानी फ्यूल, जैसे हम देखते हैं, जैसे हम गैस यूज़ करते हैं खाना बनाने के लिए तो वो क्या है, फ्यूल है। गांव में लोग चूल्हे पे लकड़ियाँ जलाते हैं, वो क्या है, फ्यूल है। कोल क्या है, पेट्रोल क्या है, ये सारी चीज़ें क्या होते हैं, इनको फ्यूल बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लकड़ी को जलाते हैं, उससे हम एनर्जी यूज़ करते हैं, लेते हैं उससे, तो वो क्या है, फ्यूल है। औषधि यानी मेडिसिन। वादळ यानी स्टॉर्म, तूफान। ऑक्सीजन जो हम ऑक्सीजन सांस लेते हैं, ठीक है। मोड़ले यानी टू ब्रेक, तोड़ना। अब चलो समझते हैं। मी तुम्हाला सावली देतो, देतो, अ, सावली का मतलब छाया। मैं तुम्हें क्या देता हूँ, सावली, छाया देता हूँ, फल देता हूँ, फूल देता हूँ और औषधि देता हूँ, ठीक है। फळे यानी फल, फुले यानी फूल, औषधि यानी औषधि, दवा। आपको पता है बहुत सारे पेड़ों से, उसकी पत्तियों से, उसका जो बार्क होता है, छाल होता है, उसके फ्रूट से, उसके सीड्स यानी जो बीज होते हैं, उससे दवाई बनाई जाती है। इसलिए वो बोल रहा है कि मैं तुम्हें औषधि भी देता हूँ। दिवस भर भरपूर ऑक्सीजन यानी पूरा दिन, पूरे दिन भर मैं तुम्हें भरपूर ऑक्सीजन देता हूँ, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैं तुम्हें देता हूँ क्योंकि मैं पता है पेड़ क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, वो खुद ऑब्जर्व करते हैं और जो ऑक्सीजन होता है उसे वो छोड़ते हैं ताकि हमें मिल सके, और जो कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है वो, वो खुद लेते हैं। तो यहाँ पे उसने क्या बोला पेड़ ने कि मैं तुम्हें छाया देता हूँ, फल देता हूँ, फूल देता हूँ, औषधि देता हूँ और पूरा दिन भरपूर ऑक्सीजन तुम्हें मिलता है मुझसे।
तुम्ही माझी काळजी कशी घ्याल, तो तुम मेरा ध्यान कैसे रखोगे? काळजी यानी कि आ, कैसे मेरा ध्यान रखोगे, मेरी देख रेख कैसे रखोगे? तो बता रहे हैं यहाँ पे, मला तोडू नका, मुझे तोड़ो नहीं। मला पानी घाला, मुझमें पानी डालो, प्लांट्स में पानी डालना पड़ता है ना। खूप झाडे लावा, खूप यानी बहुत सारे झाड़ लगाओ, लावा यानी लगाओ। फक्त वाढलेल्या फांद्याच इंधनासाठी वापरा। फक्त यानी सिर्फ और सिर्फ क्या, बड़े हुए, जो बड़े जैसे मान लो एकदम बड़े हुए फांदे हैं या फांद्याच यानी कि जो उसके शाखाएं हैं, ब्रांचेस है, सिर्फ उसी को तोड़ो। जो सूख गए हैं, जो गिर गई लकड़ियाँ, उनका यूज़ करो, ठीक है, उनको ही ईंधन के लिए वापर वापरो। अब यानी कहने का मतलब ये है कि जो अभी उसके नए नए हैं, एकदम अभी उग रहे हैं, अब उसको काट काट के सुखा सुखा के आप एज अ फ्यूल यूज़ कर रहे हैं, तो वो नहीं करना है। ओके, तो यहाँ पे बोला गया है वादळामुळे, वादळ मैंने बताया था ना क्या होता है, तूफान, ठीक है, जो तूफान ने मुझे मोड़ यानी तोड़ दिया है, जो तूफान की वजह से मैं गिर पड़ा हूँ, गिर गया हूँ, तर दुसरे झाड लगेच लावा। हमें पता है जब बहुत तूफान आता है, साइक्लोन आता है, चक्रवात आता है, बहुत बारिश होती है, तो बहुत सारे पेड़ गिर पड़ते हैं, टूट जाते हैं, तो वही बोला कि फिर दूसरे झाड़ लगाओ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको रीडिंग भी बताई, एक एक का मतलब भी समझा दिया है, अच्छे से एक्सप्लेन भी कर दिया है, ठीक है। यहाँ पे देखो दिया हुआ है और ये देख लो अच्छे से लिखा हुआ है, वादळ यानी स्टॉर्म, तूफान, मोड़ यानी मोड़ यानी ब्रेक, टूटना। तो इन सब का मतलब यहाँ पे देखो और समझो। अभी जो इसका क्वेश्चन आंसर है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, ठीक है।